Daily Excelsior News में आपका स्वागत है। मैं गोल्डी शर्मा आज आपसे रूबरू कराने जा रहा हूँ हमारे देश की पहचान, जे का नाम Sahil Sharma. Sahil Sharma जो कॉमनवेल्थ गेम के अंदर महिला टीम के कोच थे, वो आज हमारे साथ Excelsior News में जुड़े हुए हैं। तो इंट्रोड्यूस करते हैं Sahil Sharma जी।
सभी को नमस्कार और सभी मैं Jammu वासियों, Kashmir वासियों और सभी देशवासियों को मैं सबसे पहले तो एक मुबारक देना चाहूँगा। इस मुबारकबाद के हम सभी हकदार हैं। जो आज कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 जो बर्मिंघम में हुई है, उसमें जो इंडिया का रिज़ल्ट है वो अब तक का सबसे बेस्ट रिज़ल्ट है। और अगर हम बात करें हम कुश्ती की, तो एक कुश्ती ऐसी गेम है जिसमें हमने हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दिया है, जितनी पार्टिसिपेशन उतने मेडल।
ओके साहिल जी, जैसे आपको पता है कि अ, इंडिया की तरफ से जो अ, छः महिलाएं ने पार्टिसिपेशन की थी, उसमें अंदर छः मेडल आए हैं। जितनी पार्टिसिपेशन उतनी मेडल। तो क्या आप हमें बता सकते हैं कि ये मेडल मेडल किस किस ने और किस किस में लाए हैं?
जी देखिए, ये गे- तो कुश्ती में टोटल दस वेट कैटेगरीज होती हैं, बट जो गेम्स हैं वो एक यूनाइटेड वर्ल्ड जो रेसलिंग है, एक जो बॉडी है, उन्होंने गेम्स में इसको सिर्फ छः वेट कैटेगरीज को अलॉट किया होता है। तो वो छः वेट कैटेगरीज में हमारे पास सिर्फ छः लड़कियाँ गई थी, जिसमें पूजा गहलोत थी, विनेश थी, अंशु थी, साक्षी मलिक, दिव्या काकरान और पूजा सिहाग। ये छः लड़कियाँ जिन्होंने पार्टिसिपेशन किया था। इनकी वेट कैटेगरीज थी पचास किलो, विनेश तिरपन किलो, अंशु मलिक सत्तावन किलो, साक्षी मलिक बासठ किलो, दिव्या काकरान अड़सठ किलो और पूजा सिहाग छिहत्तर किलो। इन सभी ने अपनी परफॉर्म बेस्ट परफॉर्मेंस देते हुए छः की छः मेडल हमने कॉमनवेल्थ गेम्स में लाए हैं।
ओके, तो इनमें से गोल्ड किस किस ने लाया है?
गोल्ड इसमें आप आ, विनेश विनेश फोगाट जो सभी जानते हैं कि फोगाट फैमिली से है उसने, और साक्षी मलिक जो कि सबकी फेवरेट है रेसलिंग में, इन दोनों का गोल्ड है।
तो से- इनमें से कुछ सिल्वर, ब्रॉन्ज वगैरह भी होंगे?
हाँ जी जी, हाँ, अंशु मलिक सत्तावन किलो में सिल्वर लाई है और पूजा गहलोत, दिव्या काकरान और पूजा सिहाग, इन तीनों के ब्रॉन्ज मेडल आए हैं।
चलो, इनके लिए सबके लिए तो हमारी तरफ से मुबारकबाद है ही है। और उनका उनके उनको जहाँ तक लेके जाने का जो एक कंट्रीब्यूशन होता है वो एक कोच का होता है। कोच ने जो मेहनत की होती है वो सच में एक बड़ी मेहनत होती है। क्या आपको लगता है कि पार्टिसिपेशन से पहले जब किसी गेम के अंदर जाते हैं तो उससे पहले कई बार प्लेयर कुछ नर्वस होता है, कुछ ऐसा इंसिडेंट जो आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करना चाहते हो?
हाँ, अब की बार हम आ, सबसे पहले तो मैं बात हम साक्षी की बात करते हैं। साक्षी मलिक जो कि कुश्ती की सबसे फेवरेट खिलाड़ी है हर एक हर एक की। तो हम उस, उसका जो पिछले दो साल का जो एक सफ़र चला वो काफ़ी ख़राब चला है। कई एक प्लेयर्स है, चैम्पियंस भी बनते हैं तो कई बार लूज़र भी हो जाते हैं, तो उसमें हम ये नहीं कह सकते, लेकिन उसका जो सफ़र था पिछले दो साल का वो काफ़ी ख़राब सा गया है। वो अपने ट्रायल्स तक भी नहीं जीत पाई है।
अच्छा, इसके पीछे वजह?
वो देखो, प्लेयर्स का टाइम है, कभी अच्छा चलता है, कभी बुरा है, दिन कभी अच्छा होता है, कभी ख़राब होता है, तो बस रिजल्ट उसके फेवर में नहीं होते थे, उसकी तरफ से कमी कोई नहीं थी। तो एक काफ़ी एक निराशाजनक हमारे लिए भी था कि एक हमारी ओलंपिक मेडलिस्ट लड़की है जो कि काफ़ी परफॉर्मेंस इसकी काफ़ी डाउन हो रही है, तो हमारे लिए भी एक सोच का विषय था ही उस समय।
ओके ओके तो यहीं मैं मैं मानता हूँ यहीं पे एक कोच का एक रोल होता है कि उसको कैसे इन सारी मुश्किलों से कैसे कोप अप करना है और कैसे उसको एक बेस्ट प्लेयर बनाना है ताकि वो कंपटीशन को आगे कैसे अच्छी तरह से परफॉर्म कर पाए।
जी हाँ, उस पर आप फिर हम लोगों ने काफ़ी फोकस किया है, साइकोलॉजिस्ट भी से भी बा, उसके बात करवाई हमने, हमने खुद भी उस पर फोकस किया, उसकी फैमिली ने बड़ा सपोर्ट किया उसको। बट अब की बार जो उसने हमें परफॉर्मेंस दिखाई है ना, हम अपने हम हमने जो हार्डवर्क किया था ना, उससे हम संतुष्ट है कि वो सही दिशा में गया वो काम, जो उसको वापस लाने के, जो एक चैम्पियन को वापस लाने के लिए हमने कोशिश की थी, वो एक सही दिशा में गई।
साहिल जी, अगर हम इस अब अब नेशनल लेवल नेशनल लेवल पर बहुत सारे इवेंट होते हैं, अब इंटरनेशनल लेवल पे इवेंट हुआ, अब इसके बाद जो जहाँ से जो जिन प्लेयरों ने जो परफॉर्मेंस अच्छी दी है, जिन्होंने गोल्ड लाया है, अब ये फ्यूचर के अंदर कहाँ पे जाके परफॉर्म करेंगे?
देखिए, स्पोर्ट्स पर्सन के कभी भी वो सफ़र जो है वो ख़त्म नहीं होता है, वो आगे बढ़ता ही जाता है। अभी ये कॉमनवेल्थ गेम्स आई हैं, नेक्स्ट मंथ सितंबर में हमारी वर्ल्ड चैम्पियनशिप है, फिर उसमें भी हमें मेडल्स लाने हैं, क्योंकि उसमें भी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में भी काफ़ी रेसलिंग के मेडल्स काफ़ी कम होते हैं एक दो के, पर हम उसको कोशिश करेंगे उनकी काउंटिंग्स बढ़ाएं हम। तो फिर उसके बाद नेक्स्ट ईयर वो एशियन गेम्स दोबारा आ जाएंगे, नेक्स्ट ईयर ही 2024 का ओलंपिक का क्वालिफाई वर्ल्ड चैम्पियनशिप होगा। तो ये एक सफ़र है जो कभी ख़त्म नहीं होता है, साथ हर बार चलता रहेगा, कुछ ना कुछ नया हमें अचीव करने के लिए सोचना पड़ेगा।
साहिल जी, जहाँ एक तरफ पॉजिटिव होता है, हमारे प्लेयर अच्छा खेल रहे हैं, इस कंटेक्स्ट के अंदर अगर देखे जाएं तो क्या आपको Jammu Kashmir के अंदर रेसलिंग का कैसा स्कोप लगता है और उन लोगों के लिए आपका क्या मैसेज है?
देखिए, रेसलिंग में जे एंड के की काफ़ी अच्छी स्कोप मैं मान सकता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ थोड़ी सी मैं कमियाँ तो नहीं कहूँगा, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ खामियाँ रह गई हैं बीच में। एक तो रेसलिंग का सेंटर नहीं है हमारे यहाँ पे, कोई सेंटर है ही नहीं है हमारी स्टेट में ही नहीं है, और सबसे बड़ी बात है कि कोई कोच ही नहीं है, तो इसका कहीं ना कहीं बच्चों को खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। जी,
अगर सेंटर नहीं है तो इस सेंटर को बनाने के लिए आप गवर्नमेंट की तरफ से गवर्नमेंट को कोई अपील करना चाहते हैं?
हाँ बिल्कुल, मैं अभी मैं हमारे गवर्नर साहब हैं जिन्होंने काफ़ी जो स्पोर्ट्स की तरफ काफ़ी फोकस किया जा रहा है इस समय, वो उनकी नज़र में सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं, तो उनकी तरफ से आश्वासन भी मिला है कि भाई हम जल्दी से जल्दी इसको इसको भरने की कोशिश करेंगे। हम ये सेंटर्स भी आएंगे इस कुश्ती के, और कोचिज़ की भी जो भर्ती है वो करने की कोशिश करेंगे हम।
साहिल जी, और थोड़ा कॉमनवेल्थ के बारे में, वहाँ पे प्लेयर का पार्टिसिपेशन, बाकी इंटरनेशनल लेवल के जो प्लेयर आए थे या रेसलिंग के बाकी जो मेल्स भी, टोटल बारह मेडल हमारे पास आए हैं दोनों तरफ से, महिला और पुरुष को मिलाकर, उन बारह मेडल के अंदर आप उनका आ, कैसे देखते हैं कि फ्यूचर के अंदर इनका आ, मतलब ये आगे ओलंपिक के अंदर कैसे
देखिए, ये बारह मेडल, अब यही बारह वेट कैटेगरीज ना ओलंपिक 2024 में भी यही क्वालिफाई करेंगे वेट कैटेगरीज। प्लेयर्स का हम नाम नहीं ले सकते क्योंकि जो ट्रायल्स में फर्स्ट आएगा वो जाएगा, लेकिन यही बारह वेट कैटेगरीज आपको ओलंपिक में भी दिखाई देंगी, वही लड़कों में और वही वही छः लड़कों में और छः लड़कियों में। तो कॉमनवेल्थ गेम्स की अगर हम बात करें, अब जैसे हम अब की बार बारह में से जो बीइंग अ कोच मैं अपनी नॉलेज ही अब कह सकता हूँ, या जो एक्सपीरियंस है इन बच्चों के साथ जो मैं दो पाँच सात सालों से मैं रह रहा हूँ, दो हज़ार सोलह से मैं इनके साथ जुड़ चुका हूँ, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि कम से कम दो से तीन मेडल हमारे ओलंपिक के इस बार इंडिया के ज़रूर आएंगे कुश्ती में, वुमेन टीम के।
वुमेन
जी।
जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस बार जो कॉमनवेल्थ गेम के अंदर इंडिया ने बहुत अच्छा मतलब बढ़िया तरीके से खेला है। टोटल 61, मतलब इकसठ मेडल आए हैं और हमारे अगर वर्ल्ड रैंकिंग के हिसाब से देखा जाए तो हम फोर्थ नंबर पे हैं इस बार, न्यूजीलैंड से आगे हैं और ये हमारे लिए एक गर्व की बात है। तो साहिल जी, इस इस सारे संदर्भ के अंदर जे एंड के के अंदर जिस तरह से स्पोर्ट्स को बढ़ावा दिया जा रहा है, पिछले कई सालों से आपने देखा होगा कि एलजी की नेतृत्व में बड़ी सारी स्कीम्स इंट्रोड्यूस की, इवन कि जहाँ पे एक स्पोर्ट पॉलिसी लागू की, उस स्पोर्ट पॉलिसी को आप फ्यूचर के अंदर कैसे देखते हैं कि वो कैसे एक प्लेयर की ज़रूरतों को जहाँ प्ले आउटस्टैंडिंग प्लेयर को कैसे इंकरेज करेगा?
हाँ, मैं तो thanks करूँगा पहले हमारे एलजी सर का कि जिन्होंने हमारी स्पोर्ट्स को हम काफ़ी हद तक इम्प्रूव करने की अपनी तरफ से पूरी ज़ोर कोशिश कर रहे हैं वो, उसके लिए तो मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें मैं बीइंग अ कोच अपना एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाहता हूँ कि हम शायद उन चीज़ों में फोकस कर रहे हैं जिनका आगे कुछ फ्यूचर हमें कुछ दिखाई नहीं दे पा रहा है। हमें, मैं तो अपनी यही बोलना चाहूँगा कि एलजी सर से कि पहले जो भी हमारे स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी हमारे सीनियर्स हैं, जो भी जो भी बड़े लोग इनमें बैठे हुए हैं, जो चेयर्स पे बैठे हुए हैं, हम पहले उन गेम्स में फोकस किया जाए जिनका हमें ओलंपिक्स में हमें रिजल्ट देना है। हम नॉन ओलंपिक्स को लेके अगर हम चलें, उन पे उन पे सारा फोकस किया जाए, उन, उनके फोकस के नॉन ओलंपिक्स गेम्स के फोकस के चक्कर में हम ओलंपिक्स गेम को पीछे छोड़ते जा रहे हैं। तो वो कहीं ना कहीं कुछ मिसमैच हो पा रहा है या मिस बीच में कुछ आपस में, मैं ये नहीं कह सकता कि बन नहीं पा रही, पर ये कुछ एक हम स्ट्रेट लाइन में चल नहीं रहे हैं, एक सीधी लाइन कुछ दिख नहीं पा रही इस बारे में। अब आप देखिए कि मैं अब मैं किसी गेम्स की मैं बात नहीं करूँगा, बट अपनी कुश्ती की बात करूँगा। कुश्ती एक ओलंपिक गेम है और सबसे पुरानी गेम मानी गई है आज तक की, बट कुश्ती के लिए हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर ना के बराबर है इस समय। तो वहाँ पे थोड़ा सिर्फ अपनी गेम की बात करूँ, ऐसे काफ़ी गेम्स हैं कुछ ऐसी हैं, और ओलंपिक जो कुश्ती जो है वो आपको एक रिजल्ट भी अच्छा आ रहा है और कोई ऐसा कंपटीशन नहीं होता जिसमें कुश्ती का इंटरनेशनल लेवल पे मेडल नहीं आता। दो हज़ार बारह से हम शुरू हो जाएं, बारह में हमारा ओलंपिक में मेडल था, सोलह में था, बीस में हमारे ओलंपिक कुश्ती में मेडल है। तो ऐसी गेमों को अगर हम प्रमोट करने की कोशिश करें, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं किसी गेम के अगेंस्ट नहीं हूँ या मैं किसी के फेवर में नहीं ले रहा, लेकिन हम उस चीज़ को सपोर्ट करें जो जो हमें इंटरनेशनल लेवल पे एक बड़ा सा नाम कमा के दे सकती हैं। हम उन, हमें उन पर फोकस करना चाहिए। साथ के साथ हमें उन गेमों को भी लेना चाहिए जो नई गेमें आ रही हैं।
हमें उनको भी नहीं छोड़ना है, हमें उनको भी लेना है। कुछ बच्चों के अलग अलग टैलेंट्स होते हैं, हर बच्चे का एक स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर जो होता है हर एक गेम के लिए अलग अलग चाहिए होता है। तो कुछ गेम्स ऐसी भी हैं जो अब कुछ गेम्स जो मैं नहीं कर सकता वो आप कर सकते हो, तो हम उन गेम्स को भी नहीं छोड़ सकते, हमें उनको साथ लेते लेते हमें आगे बढ़ना है और जे एंड के का नाम कोशिश करेंगे हम दुनिया में एक फेमस करने की कोशिश करेंगे स्पोर्ट्स में।
ओके ओके, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
जी।